जोश।
JOSH Express.
हाँ जोश।
चलिए चालू करें। वीरों की धरती, शहीदों का देश, गाजीपुर जिला, उत्तर प्रदेश। अगर हर एक पन्ने में इतिहास जब जब लिखा जाता है तो एक पन्ने में गाजीपुर जरूर आता है, लेकिन इस बार इतिहास नहीं भूगोल लिखा जाएगा और नक्शे में खोजा जाएगा कि गाजीपुर कहाँ है, भारत में वो गाजीपुर कहाँ है जहाँ से ऐसे ऐसे धरोहर जो पैदा होते ही अपने आप में अलग मिसाल पैदा करते हैं। दोस्तों मैं बताता चलूँ, मैं हूँ जितेंद्र दिव्यांग और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel JOSH Express। लेकिन आज मैं सुपरस्टार अगर कहा जाए तो भी कम पड़ जाएगा, और कम उम्र में, जिस उम्र में हम बैट गेंदा खेलते हैं, गिल्ली डंडा खेलते हैं, गोली खेलते हैं, उस उम्र में हमारे बीच में आप समझ सकते हैं शुभम जैकर जी बैठे हैं और वो आज स्टार हैं। स्टार बन के शुभम जी कैसा लग रहा है आपको?
स्टार नहीं है, बस हम वही शुभम जैकर ही हैं आप लोगों के लिए, क्योंकि स्टार बनाने वाले तो आप लोग हैं और हमारे जितने भोजपुरी के श्रोतागण हैं सब आप लोगों ने स्टार बनाया है।
नहीं <laughs> जी। नहीं, तरह तरह के इंटरव्यू मैंने आपका देखा, लेकिन आज एक अलग इंटरव्यू होगा। मैं आपसे कोई परिचय नहीं पूछूंगा कि चूंकि आप परिचय के मोहताज नहीं हैं, मैं परिचय पूछने नहीं आया हूँ। आप स्टार बने हैं और स्टार सत्य है कि आपने बनाया है और आपने अनेकों लोगों को बनाया है। और गाजीपुर जैसे, गाजीपुर जैसे मिट्टी को मैं नमन करता हूं कि आप बच्चे को भी, लोग कहते हैं कि बच्चा क्या कर पाएगा, अरे बच्चा तो इतिहास क्या बता दूं कि भूगोल लिखने वाला है ये बच्चा। क्या शुभम जैकर जी?
ना, बस आप लोग का प्यार आशीर्वाद चाहिए, उसके बाद तो
<laughs> और शुभम जी को अगर आप खोजेंगे तो इतिहास में नहीं मिलेंगे, भूगोल में मिलेंगे, नक्शे में मिलेंगे। गाजीपुर का एक नक्शा अलग होगा जिसमें शुभम जैकर जी होंगे। क्या शुभम जैकर जी?
अरे बस आप लोग का प्यार और आशीर्वाद रहे, हर जगह मिलेंगे हम लोग।
<laughs> अच्छा चलिए ठीक है। शुभम जी ज़्यादा समय ना लेता हूँ, आज आज शूटिंग करने वाले हैं और शूटिंग कर रहे हैं तो किस तरह का क्या शूटिंग करने वाले हैं आप?
ये हम लोग के समर भैया के एक तो सॉन्ग शूट हो रहा है और ये आएगा एस एल एंटरटेनमेंट पे।
जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, तो आज इसी का शूटिंग हो रहा है और शूट करने के बाद दो तीन दिन में, हाँ खुशबू गाजीपुरी, हाँ।
खुशबू राज भी हैं, गाजीपुरी हैं, तो खुशबू गाजीपुरी हमेशा आपके साथ रहती है। क्या है, लोग सोचते हैं कि आखिर क्या है, जैसे एक आए थे विशाल गाजीपुरी थे तो कहीं उन्होंने किसी से शादी कर ली तो लोग तरह तरह की कमेंट करते हैं, इसमें क्या है, ऐसा तो नहीं है कि
नहीं, हम लोग शुरू से ही केवल मतलब दोस्त बन के, एक अच्छा वाला दोस्त बन के हम लोग काम किए हैं और कभी हम लोग नेगेटिव बात सोचे नहीं है अभी तक।
अच्छा। हम्म हम्म
और काम पे फोकस रहता है हम लोग को, काम से फुर्सत नहीं मिलता है तो हम लोग कहाँ से ये सब अलग अलग बातें सोचेंगे।
सही बात है, अगर हमें फुर्सत मिलता है तभी हम गलत काम करते हैं, गलत निगाह देखते हैं। जो अपने आप में बिजी हो कभी गलत सोच ही नहीं सकता है। लास्ट समय ज़्यादा मैं समय नहीं लूँगा शुभम जी, और आपके बीच में बैठे हैं ऐसे जो फिल्म इंडस्ट्री को, हमारे गाजीपुर को फिल्म इंडस्ट्री की तरफ लेके जा रहे हैं और अलग पहचान है आशीष नायक जी, और उनका फिल्म भी आ गया है, तो उसमें आ, नायक जी कैसा?
नमस्कार प्रणाम। ठीक है, सब बढ़िया है, सब आप आप लोग का आशीर्वाद है।
<laughs>
JOSH Express में आपका स्वागत है, हम लोगों का सबका स्वागत है। आप लोग ऐसे ही प्यार दुलार आशीर्वाद देते रहिएगा।
जी।
हाँ बताइए सर।
नायक जी, आप फिल्म भी बना दिए, फिल्म तो मुंबई में बनती है।
नहीं, ज़्यादातर तो हम लोग एल्बम ही बनाते हैं, फिल्म एक शॉर्ट मूवी टाइप का बनाया है, इतनी बड़ी पिक्चर नहीं हम लोगों ने बनाया।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ
सपनों की नगरी कही जाने वाली मुंबई आज गाजीपुर अगर बन जाए तो आप लोग का श्रेय होगा, तो इसमें श्रेय कितना देना रहे हैं आप?
बहुत बहुत खुशी रहेगी। धीरे धीरे हम लोग बहुत प्रयास कर रहे हैं।
हाँ। अच्छा।
मुंबई तो नहीं बना सकते हैं लेकिन उससे कम भी नहीं रहेगा।
हाँ।
धीरे धीरे बहुत प्रयास किया जाएगा।
<laughs>
चार पाँच सालों में हमने बहुत प्रयास किया कि आज जगह जगह शूटिंग हो रहे हैं गाजीपुर में, तो बस कहीं ना कहीं प्यार है आप लोगों का और क्या।
जी जी। अच्छा। <laughs> देखिए आशीष नायक जी तो जो एक चेहरा ऐसा है कि पहचान का मोहताज नहीं, आप भी जानते हैं जब नाम आती है फिल्म इंडस्ट्री या फिर एल्बम का नाम आता है तो गाजीपुर से तुरंत आशीष जी का नाम लिया जाता है। आशीष जी नायक, आशीष नायक का नाम, नायक मीन्स आप समझते हैं कि नायक की परिभाषा होती क्या है। चलिए, बहुत अच्छा लगा आप लोगों ने मेरा समय दिया। लास्ट लोगों के लिए आप, आप लोग गाजीपुर के लिए, स्पेशल मैं गाजीपुर के लोगों के लिए और पूरे भारत के लिए आप लोग क्या संदेश देना चाहेंगे? क्योंकि गाजीपुर छोटा एक, आप जानते हैं भारत का एक सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला गाजीपुर से आप लोग इतने बड़े लेवल तक गए हैं, तो क्या कहना चाहेंगे?
यही संदेश था। हाँ, कहना ये चाहूँगा कि सबसे पहले कि डायरेक्टर से पहले मैं एक छोटा कलाकार ही था और बहुत प्रयास किया हमने, तो वैसा प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाया।
जी। जी।
फिर फिर धीरे धीरे मेहनत किए तो हम लोग आज काम कर रहे हैं।
जी। जी।
तो जितने भी नए कलाकार हैं उसके लिए मैं संदेश देना चाहूँगा कि जो लोग नहीं गा पा रहे हैं, लोग नहीं वीडियो बना पा रहे हैं, तो बहुत कम खर्च में ही हम लोग बनाते हैं यहाँ पर, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं लगता है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
और सबसे पहला चीज़ कि प्लेटफार्म हम लोग खुद देते हैं, तो यहाँ पे प्लेटफार्म खुद देंगे कि लोग गाना गा लें, फिर अपना खुद का वीडियो बना लें, चैनल पर चढ़ा लें, तो इतना हम लोग सपोर्ट कर सकते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जहाँ तक सपोर्ट रहेगा वहाँ तक हम करेंगे।
आप दर्शकों से मैं चाहूँगा, हर एक की अभिलाषा होती है कि मैं भी आशीष नायक बनूं, मैं भी शुभम जैकर बनूं। क्या शुभम जी, तो आप क्या संदेश देना चाहेंगे आज के बच्चों को?
बस आप लोग मेहनत करते जाइए, जो भी काम आपका, जो भी लाइन है, जिस भी इंडस्ट्रीज़ में आप जुटे हैं, बस उसमें जम के मेहनत कीजिए और मेहनत करते जाइए।
हम्म। जी।
ये मत सोचिए कि हमें कब सक्सेस मिलेगा, क्योंकि सक्सेस आपके पास रहता है तभी आप मेहनत छोड़ देते हैं।
हम्म।
तो बस आप लोग मेहनत करते रहिए और आप लोग को ज़रूर सक्सेस मिलेगा।
हम्म। हौसले ना इरादे बदल रहे हैं लोग, थके थके से हैं फिर भी चल रहे हैं लोग, सही है ना?
हम्म, सही एकदम।
क्योंकि आप भी जानते हैं कि कोरोना वायरस ऐसी महामारी है, उसमें लोग थक गए हैं कि अब हम नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी आप लोग थके नहीं हैं। लड़ना है, ज़िंदगी से लड़ना है, और देखते हैं कि कितना ज़िंदगी हमें लड़ाती है, है कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप लोग ने समय दिया। पवन जी, आप कुछ कहना चाहेंगे? <laughs>
नहीं, आप पूछ रहे थे मेहनत के लिए,
नहीं, बहुत अच्छे कलाकार हैं ये।
हाँ
मेहनत के लिए अगर पूछ रहे हैं तो देखिए हमको जो क्षेत्र में जाना है, हम सोच रहे हैं, ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि संगीत ही लाइन में है, हमको जिस क्षेत्र में जाना है हमको खुद चुनाव करना होगा कि हम इस क्षेत्र में जाएंगे और ये चीज़ हम करेंगे, और उसके लिए हौसला और जुनून और मेहनत, ये तीनों चीज़ है, ये तीनों चीज़ चाहिए, आप उस क्षेत्र में ज़रूर पहुँचेंगे, आज नहीं तो निश्चय कल ज़रूर आपको लोग जानेंगे।
जी। हाँ। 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 क्या बात है, मैं ये हमेशा कहता रहता हूँ। हाँ। हम्म।
ये मैं।
हाँ, मैं हमेशा कहता हूँ कि मंजिलें भी जिद्दी हैं, रास्ते भी। आ, तो आप लोग से मैं हमेशा एक बात कहता रहता हूँ कि मंजिलें भी जिद्दी हैं, रास्ते भी जिद्दी हैं, देखते हैं कल क्या होगा। हमारे गाजीपुर के लोगों के हौसले भी जिद्दी
जिद्दी है।
जिद्दी है।
हैं, है कि नहीं? गाजीपुर एक ऐसी मिट्टी है कि हौसलों से भरा हुआ है।
एकदम एकदम।
यहाँ पे लोग आ, कहते हैं लोग कि हम खून से चला करते हैं, तो यहाँ पे लोग खून से नहीं पानी से चलते हैं। गंगा माँ लहुरी काशी जैसे भोलेनाथ का नाम आता है तो उनके जैसे ही जटा से जो पानी आती है उस पानी से हम लोग अब इतिहास लिखते हैं और भूगोल लिखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग ने समय दिया। मैं हूं जितेंद्र दिव्यांग और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel JOSH Express. नमस्कार दोस्तों।
नमस्कार।